हेलो दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं स्टारबर्स्ट बुक के सॉल्यूशंस, ठीक है, यानी इस बुक के जितने भी चैप्टर्स हैं उसके सॉल्यूशंस को देखेंगे। तो बने रहिएगा इस वीडियो में। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो, इस स्टारबर्स्ट बुक जो है बेसिकली जो पहला चैप्टर है इसका, उसका नाम है the elephant and the dog, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, पहला जो चैप्टर का नाम है the elephant and the dog. और इस चैप्टर का जो सोल्यूशन है आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस चैप्टर का सोल्यूशन है रीड एंड आंसर पहला है, ठीक है। यानी पहला जो क्वेश्चन है वो है how did the elephant and the dog become friends, ठीक है। ये क्वेश्चन है बुक में। तो इसका जो पहला का जो आंसर है वो है the dog started visiting the king's stable where the elephant lived and after a while they become great friends and spend all their time together. यानी क्या होता था, जो डॉग यानी कुत्ता था वो हमेशा जहाँ पर राजा की हाथी रहता था वहाँ पर हमेशा आया जाया करता था। और इस दौरान क्या होता है, जो कुत्ता होता है और जो एलिफेंट होते हैं वो आपस में गहरे दोस्त बन जाते हैं और सारा जो टाइम है वो अपने मतलब एक साथ दोनों बिताने लगते हैं। तो इस तरह से वो काफ़ी ग्रेट यानी महान या काफ़ी अच्छे दोस्त बन जाते हैं, ठीक है। दूसरी जो क्वेश्चन का आंसर है वो है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो पहले हम लोग बुक में देखेंगे, बुक में क्या दिया है, I don't I don't care much for the dog who says this, यानी कौन कहता है कि मुझे इस कुत्ते के बदले कुछ भी नहीं चाहिए। तो इसका आंसर है the elephant keeper said this to the farmer, यानी जो एलिफेंट कीपर होता है वो किसान से कहता है कि मुझे इस कुत्ते के बदले कुछ नहीं चाहिए, तुम इसको वैसे ही ले जा सकते हो बिना पैसे दिए, ठीक है। यानी इस चैप्टर के जो थर्ड का जो आंसर है वो है why did the elephant stop eating, was he ill, was he ill, ठीक है। यानी जो हाथी था वो खाना पीना अपना बंद कर दिया था, क्या वो या हाथी की तबीयत खराब थी? तो इसका आंसर है the elephant was not ill. जो बेसिकली अगर बात है तो जो एलिफेंट था वो बेसिकली क्या था, वो बीमार नहीं था। ही स्टॉप्ड ईटिंग because, उसने खाना खाना बंद कर दिया था क्योंकि because he was he was lonely and missed his playmate the dog, ठीक है। वो काफ़ी अकेला था जो हाथी था और उसका जो दोस्त था वो कुत्ता था, ठीक है। वो इसलिए जो कुत्ता था या जो कुत्ता था वो हाथी से दूर हो गया था, तो इसलिए क्या होता है जो एलिफेंट होता है काफ़ी सैड होता है और खाना पीना छोड़ देता है उस कुत्ते के लिए, ठीक है। क्वेश्चन फोर का जो आंसर है वो है ठीक है, इस चैप्टर का वो है what did the king ask his chief minister to do. ठीक है, यानी जो राजा होता है वो मंत्री से क्या कहता है, क्या करने के लिए कहता है। तो इसका आंसर है फोर्थ का, the king ask his chief minister to find out why the elephant had refused to eat और बाथ फॉर the days. यानी जो राजा होता है वो मंत्री से कहता है कि तुम पता लगाओ आखिर में जो हाथी है ये खाना क्यों नहीं खा रहा है। ठीक है, फिफ्थ का जो क्वेश्चन है वो है what did the elephant do when he saw the dog. यानी जो एलिफेंट है, ठीक है, जो, जो मतलब हाथी था, वह जब कुत्ते को देखता है तो वो किस तरह का फील करता है, लाइक वो क्या होते हैं, मतलब बिछड़ के मिलते हैं तो उस, वो किस तरह का, किस तरह की चीज़ें करता है। तो इसका answer the elephant was so happy to see the dog return that he pick up him up and put him on his head. ठीक है, जैसे ही हाथी उस कुत्ते को देखता है तो काफ़ी खुश हो जाता है और उस कुत्ते को अपने सर से उठाता है और अपने ऊपर बिठा लेता है। ठीक है, क्वेश्चन सिक्स क्या है, जो यहाँ पर आंसर वो देख सकते हैं, आपको भरना है। ठीक है, फिल्म ब्लैंक से पहले में क्या भरना है, लॉन्ली भरना है, सेकंड में डॉग भरना है, बी का है चीफ मिनिस्टर एलिफेंट, ठीक है, सी का पे। तो इस तरह से आपको भरने हैं। और यहाँ पर कुछ पोर्शन है, यहाँ पर सेवन का बी है, ठीक है, देख सकते हैं the dog was allowed to go. यानी इसमें पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन में what does the phrases turn the dog loose, यानी टर्न द डॉग लूज का मतलब क्या होता है। तो the turn the turn turn the dog loose का मतलब होता है dog was allowed to go, जो कुत्ता है उसको छोड़ दिया जाता है या उसको अलाउ कर दिया जाता है कि तुम वहाँ से वो जा सकता है। चलिए ठीक है, अब दो क्वेश्चन यहाँ पे है, ठीक है, आप देख सकते हैं बी थिंक एंड आंसर, यानी इस आठवें का जो क्वेश्चन है वो पूछ रहा है कि did the elephant keeper love the dog, if yes why did he sell the dog. यानी इसमें पूछ रहा है क्वेश्चन में क्या जो एलिफेंट कीपर है वो कुत्ते से प्यार करता था, अगर करता था तो उसने उस कुत्ते को दूसरे का हाथों क्यों बेच दिया। ठीक है, तो इसका आंसर है the elephant keeper was not attached to the dog. यानी इसमें बता रहा है कि जो एलिफेंट कीपर होता है उसकी ज़्यादा गहरी दोस्ती उस कुत्ते से नहीं थी। He did not even want to be paid for the dog, और वो उस कुत्ते को दूसरे को देने के बदले, ठीक है, वो उसे कुछ भी नहीं चाहिए था। देयरफॉर इसलिए the elephant keeper allowed to the farmer to take away the dog for free. इसलिए जो एलिफेंट कीपर होता है वो किसान को क्या करता है, अलाउ कर देता है, यानी कह देता है कि भाई तुम इसको फ्री में ले जा सकते हो बिना पैसे चुकाए। ठीक है, अब यहाँ बात आती है क्वेश्चन नंबर नाइन की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन का जो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि do you think the dog would have been equally happy to see the elephant, क्या आपके हिसाब से जो कुत्ता था वह एक बराबर कुत्ता और हाथी दोनों जब आपस में एक दूसरे को देखते हैं तो क्या एक बराबर वो खुश होते हैं? तो इसका आंसर है the dog would have been equally happy to see the elephant because he was his only friend. यानी जो कुत्ते होते हैं, ठीक है, जो कुत्ता था और जो हाथी था वो जब एक दूसरे को देखते हैं, ठीक है, यानी बिछड़ने के बाद जब आपस में मिलते हैं तो वो दोनों जो हो, होते हैं वो इक्वली यानी एक बराबर खुश होते हैं, ठीक है, क्योंकि जो हाथी का क्या था वो इकलौता ही दोस्त था जो कुत्ता था, ठीक है। अब यहाँ पर आता है वोकैबुलरी, ठीक है। अब यहाँ पर जो पोर्शन है आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके आप यहाँ पर अपने बुक में फिल कर सकते हैं, ओके। नीचे आते हैं प्रोनाउंसिएशंस में यहाँ पर है, आप इसको फिल कर सकते हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जो क्वेश्चन आंसर है वो यहीं तक थी, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन तक, ठीक ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं चैप्टर टू की तरफ, ठीक है। और जो चैप्टर है टू उसका नाम है a happy a birthday party, ठीक है, यानी A Birthday Party इस चैप्टर का नाम है, ठीक है। तो इसकी इस चैप्टर का हम लोग सॉल्यूशन देखेंगे बेसिकली। अब इसके पहले एक और चैप्टर था जिसका आ, क्या था बेसिकली हम लोग अभी यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर वो चैप्टर हमारे हिसाब से है, ठीक है। यहाँ पर है एक पोयम है जिसका नाम है our visit to the zoo, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं our visit to the zoo, यानी जो our visit to the zoo है बेसिकली वो क्या है, एक पोयम है, ठीक है। तो इस पोयम का पहले सोल्यूशन देखते हैं। तो इस पोयम का जो पहला है, ठीक है, जो पहला मैं मैं बुक से क्या करता हूँ, इसका क्वेश्चंस को पढ़ता हूँ, ठीक है। तो पूछ रहा है कि where did the poet see the animals, जो कवि थे वो एनिमल्स यानी जानवरों को कहाँ पर देखते हैं। तो इसका आंसर the poet saw the animals at the zoo, जो कवि होते हैं वो जानवरों को एक चिड़ियाघर में देखते हैं, ठीक है। हो गया पहला। दूसरा देखते हैं, मैं इसको थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को आसानी हो देखने में, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर टू की मैं क्वेश्चंस को पढ़ता हूँ। पूछ रहा कि which flightless bird did the poet see there, यानी कौन सा ऐसा फ्लाइटलेस बर्ड, फ्लाइटलेस बर्ड का मतलब होता है कि ऐसा पक्षी जो उड़ नहीं सकती है। जो कवि है वो ऐसा कौन सी पक्षी उस चिड़ियाघर में देखते हैं जो उड़ नहीं सकती है, तो उसका नाम है basically the poet saw an emu which is a flightless bird, ठीक है। जो कवि है वो ईमू नामक एक चिड़िया को देखते हैं जो कि वो फ्लाइटलेस है, ठीक है। फ्लाइटलेस मतलब कि जो कि वो उड़ नहीं सकती है, सिर्फ चलती है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ देखते हैं, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन नंबर थ्री को पढ़ता हूँ, क्या पूछ रहा है, who made the poet and her friends laugh, ठीक है, यानी कौन है जो कवि को और उनके मित्र को हंसाता है, ठीक है। तो इसका आंसर है the giraffe made the poet and her friends laugh. जो जिराफ होता है, ठीक है, कवि को और उसके दोस्तों को क्या करता है, वो हंसाता है, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, टिक करना है, ठीक है। पूछ रहा है इसमें the poet and her friends went to the zoo, यानी जो कवि होते हैं और उसके जो दोस्त होते हैं वो कितने बजे या किस टाइम चिड़ियाघर में जाते हैं, ठीक है। तीन ऑप्शन है, इन द मॉर्निंग सुबह में जाते हैं, इन द आफ्टरनून क्या वो दोपहर में जाते हैं, एट नाइट क्या वो रात में जाते हैं। तो इसका सही आंसर है इन द आफ्टरनून. जो कवि होते हैं और उसके दोस्त होते हैं दोपहर के समय चिड़ियाघर में चिड़ियों को, जानवरों को देखने के लिए जाते हैं, ठीक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, फिफ्थ में क्या पूछ रहा है बेसिकली, ठीक है, and a lion eat meat they would forgotten to bake, what do you think is they in this line, यानी जो दे है उसका मतलब क्या है। तो यहाँ पे they refer to the zoo keeper, ठीक है, जू कीपर्स। यहाँ पे बेसिकली वो क्या कह रहा है दो लाइन में कि and a lion eat meat, हम लोग जानते हैं जो लायन होता है वो क्या खाता है, मीट खाता है, ठीक है। They would forgotten to bake, कौन मतलब उसको पका, मीट को पकाने के लिए भूल गए थे, चिड़िया वाले, ठीक है, जू कीपर्स भूल गए थे। तो यहाँ पर दे का मतलब है जू कीपर्स, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो पहले मैं क्वेश्चंस को पढ़ता हूँ, इसके बाद सॉल्यूशंस बताता हूँ आपको। क्वेश्चन है how did they all go home, यानी जितने भी कवि होते हैं, ठीक है, कवि जो होते हैं और उसके जो फ्रेंड होते हैं वो किस तरह से अपने घर लौटते हैं। तो इसका आंसर है the poet and her friends return home in a taxi cab. जो कवि होते हैं, ठीक है, और जो उसके दोस्त होते हैं बेसिकली एक टैक्सी में वो अपने घर को लौटते हैं, ठीक है। बी है यहाँ पर थिंक एंड आंसर सेवन सेवन है, ये कह रहा है कि how many of this animal names are you hearing for the first time, which one are they, ठीक है। इसमें कह रहा है कि ऐसे ऐसे कौन से जानवर हैं जो इस पोएम में आप पहली बार उन जानवरों का नाम सुन रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग, ग्नू है, इल्क है, वेल्क है, कून है एंड डैब है, ठीक है। इस तरह से आप लिख सकते हो। अब यहाँ पे एक्टिविटी दिया है, ठीक है। एक्टिविटी क्या दिया है, एक्टिविटी दिया है complete the rhyming pair using words from the poem. Rhymings क्या करने हैं आपको, आपको पूरा करने हैं। तो आप यहाँ पर राइमिंग भर सकते हैं अपने बुक्स में, ठीक है। यह है सोल्यूशन राइमिंग का। अब इसके बाद से राइमिंग हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे चैप्टर है समाप्त होती है, ओके। अब हम लोग बढ़ते हैं चैप्टर टू की तरफ और इस चैप्टर का नाम है A Birthday Party, okay. So हम लोग इस चैप्टर का सॉल्यूशंस को देखेंगे, ठीक है। ये काफ़ी लंबा चैप्टर है बट कोई नहीं, हम लोग कंप्लीट करेंगे जल्द से जल्द। अब इसकी जो सॉल्यूशन है वो आप देख सकते हैं, इस चैप्टर की जो सॉल्यूशन है वो यहाँ पर है, ठीक है। मैं जूम कर देता हूँ, यहाँ पर है, ठीक है। हम्म।
पहला क्वेश्चन है, ठीक है, पहला जो सोल्यूशन है वो यहाँ पर है, लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है कि how many children lived in the special home for the children, यानी कितने बच्चे उस घर में रहते थे जहाँ पर बच्चों के लिए उस घर को बनाया गया था। तो इसका आंसर है फोर्टी चिल्ड्रेन, यानी चालीस बच्चे उस घर में रहते थे, ठीक है। Question number two, solution two है, बट क्वेश्चन नंबर टू मैं पढ़ता हूँ। Who took care of the children in the special home, यानी उस स्पेशल घर में उन बच्चों की देखभाल कौन करता था। तो इसका आंसर है मिसेस डिसूजा, ठीक है, मिसेस डिसूजा एक लेडी हैं, ठीक है, उन सारे बच्चों की वो क्या करती हैं, took care of the children in the special home, उन सारे बच्चों की मिस, मिसेस जो डिसूजा है वो क्या करती हैं, देखभाल करती हैं, ठीक है। अब जो थर्ड क्वेश्चन है वो अब यहाँ पर है, क्या है बेसिकली इसको फिल इन ब्लैंक्स है, ठीक है। ये कह रहा है Mrs D'Souza give the Devaki a bunch of flower, A में बंच ऑफ फ्लावर क्या करना है आपको फिलअप करना है, और बी में मोना फिलअप करना है, ठीक है। ठीक है, क्वेश्चन फोर की तरफ चलते हैं। फोर है बेसिकली क्या पूछ रहा है, what food did Devaki mother take for the children, what did Mona like the best out of them, यानी जो देवकी की मम्मी होती हैं, ठीक है, कौन कौन से भोजन वह उन सारे बच्चों के लिए ले जाती हैं खाने के लिए, और उन सारे पकवान में से सबसे ज़्यादा जो मोना है वो किस पकवान को क्या करती हैं, पसंद करती हैं। तो इसका आंसर है Devki's mother took a birthday cake. क्या क्या ले जाती हैं बेसिकली जो देवकी की मम्मी रहती हैं वो बर्थडे केक ले जाती हैं, चॉकलेट्स ले जाती हैं बच्चों के लिए, समोसा ले जाती हैं, and gulab jamun for the childrens, और गुलाब जामुन भी ले जाती हैं, ठीक है। मतलब तीन से चार आइटम्स हैं, गुलाब जामुन है, समोसा है, चॉकलेट है, केक है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो कौन ले जाती हैं, देवकी की मम्मी उन सारे बच्चों के लिए खाने के लिए ले जाती हैं। लेकिन जो मोना होती है बेसिकली वो सबसे ज़्यादा क्या पसंद करती है, समोसा को पसंद करती है, ठीक है। अब बात आती है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में पूछ रहा है कि what did Devaki say when Mona was about to cut the cake, यानी जो देवकी होती है वो क्या कहती है जब मोना उस केक को काटने ही वाली होती है। तो इसका आंसर है देवकी टोल्ड, यानी देवकी ने कहा किसे, मिसेस डिसूजा, यानी जो मिसेस डिसूजा जो लेडी है उनसे कहा, to allow Mona to cut the cake and to let his be her party. यानी मिसेस डिसूजा जो रहती हैं, ठीक है, देवकी कहती है मिसेस डिसूजा से कि मिसेस डिसूजा क्या करो, मोना को उसको केक काटने दो, ठीक है, और इस पार्टी को ज-, मतलब आगे बढ़ने दो, ठीक है। अब आते हैं बी थिंक एंड आंसर में। थिंक एंड आंसर में कुछ, अ, नॉर्मल से क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन सिक्स है कि सिक्स पूछ रहा है कि how do you, how did you know, who told you that it's my birthday today, ठीक है, यानी ये कह रहा है कि आखिर में ये किसने कहा, how did you know, तुम कैसे जानते हो या कैसे जानते थे कि, या तुमको किसने बताया, who told you that is my, it's my birthday today, कि मेरा जो बर्थडे है वो आज है, ये किसने बताया। तो इसमें पूछ रहा है कि who is the speaker of this line, इस लाइन के स्पीकर कौन है, मोना है, ठीक है। ए में क्या करना है आपको, डायरेक्टली मोना लिख देना है, ठीक है। बी है she was very happy, okay, do you think he she was happy, पूछ रहा है, तो हाँ शी वाज वेरी हैप्पी, जो, जो मोना थी वो क्या थी, काफ़ी खुश थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन अब देखते हैं यहाँ पर बेसिकली क्या कह रहा है, पूछ रहा है would you too like to celebrate your birthday differently this year, what are the things you would like to do, discuss with a friend. यानी इसमें पूछा जा रहा है कि अगर आपका बर्थडे हो तो आप इस साल किस तरह से अपने बर्थडे को मनाना चाहोगे या सेलिब्रेट करना चाहोगे, ठीक है। What are the things you would like to do, कौन क्या क्या चीज़ें हैं जो आप अपने बर्थडे पर करना पसंद करोगे, ठीक है। Discuss with a friend, friend के साथ डिस्कस करो। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं जैसे कि for my birthday this year I would like to, uh, throw a tree planting party, यानी इसमें मतलब कह रहा है कि अगर मेरा बर्थडे होगा तो मैं क्या करूँगा, ढेर सारे पेड़ लगाऊँगा और लोगों को बोलूँगा कि पेड़ लगाए, ठीक है। This idea come to me after I read an article in the newspaper, यानी जो आइडिया है पेड़ लगाने का वो मुझे कहाँ से आया, एक न्यूज़पेपर पढ़ के आया, ठीक है। क्यों पढ़ के आया, क्योंकि वहाँ पर एक रोड बनाने के लिए कम से कम तीस पेड़ को काटे गए थे, रोड वाइडनिंग यानी रोड को चौड़ा करने के लिए, ठीक है। तो इसलिए अगर मेरा जो बर्थडे पड़ता है तो मैं क्या कहूँगा, लोगों से कहूँगा कि वो ढेर सारे पेड़ पौधे लगाएँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन थे। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की, वो यहाँ पर है, देख सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर एट में पूछ रहा है कि मैं पढ़ता हूँ क्वेश्चन को, what did Devaki say it was the best birthday she had ever had, यानी जो देवकी होती है वो क्यों कहती है कि ये मेरा सबसे बेस्ट बर्थडे है, तो इसका आंसर है because she was able to make Mona happy, क्योंकि वो मोना को खुश करने के लिए क्या कर दी, वो मोना को क्या कर दी, खुश कर दी, ठीक है। इसलिए वो कह रही थी कि वो उसके लिए काफ़ी अच्छी Birthday Party था, ठीक है। अभी वो वोकैबुलरी में देख सकते हैं आप, यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पहले मैं eighth birthday play room decorated wonderful celebrated, इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है, यहाँ पर। और यहाँ पर देख सकते हैं इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ग्रामर ए का, और जो ग्रामर बी का जो सोल्यूशन है वो यहाँ से है नीचे तक फिफ्टीन तक, ठीक है। यहाँ फिफ्टीन तक आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पर बात आती है एक पोएम की, ठीक है, और ये जो पोएम है उसका नाम है द लिटिल ओल्ड लेडी, ठीक है, द लिटिल ओल्ड लेडी। चलिए इस चैप्टर का हम लोग सोल्यूशन देखेंगे। बेसिकली आपको सोल्यूशन इस स्क्रीन पर दिख रहा होगा, हम लोग इसको अच्छे से पढ़ते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि the speaker in this poem is, यानी जो इस पोएम को कह रहा है तो वो कौन है, ठीक है, लड़का है या लड़की है, तो वो कौन है, अ लिटिल गर्ल है, ठीक है, एक छोटी सी बच्ची है जो कि वो इस पोएम को कह रही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं, <clears throat> सॉरी, क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। बेसिकली इसमें पूछ रहा है कि how old do you think is as old as old can be, यानी as old as old can be का कितने साल का मतलब है, ठीक है। तो इसको आप लिख सकते हैं सेवेंटी फाइव ईयर्स ओल्ड, ठीक है, यानी पचहत्तर साल का जो एज है, ठीक है, वो उसको बोलेंगे बुढ़ापा का एज, ठीक है, ठीक है। थर्ड को देखते हैं, अब क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं बेसिकली। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है वो है why do little girls skip instead of walk, यानी जो लड़की छोटी सी है वो क्या करती है, वह चलने के बजाय वो स्कीपिंग क्यों करती है। स्कीपिंग का मतलब होता है कि जो रस्सियाँ नहीं कूदते हैं ऐसे बच्चे, उसको बोलते हैं स्कीपिंग। तो इसका आंसर है the little girls skip instead of walk because it is fun to do so, यानी जो लड़की होती है वो टहलने के बजाय वो रस्सियाँ कूदती है क्योंकि उसको ऐसा करना काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है। क्वेश्चन फोर है, ठीक है, पूछा जा रहा है कि what does the little girls think will happen when she grows old, यानी जो लड़की छोटी सी होती है वो क्या सोचती है कि अगर वो बूढ़ी हो जाएगी, ठीक है, तो वो भी क्या हो जाएगी, वो जब बड़ी हो जाएगी तो वो क्या हो जाएगी, एक दिन वो बूढ़ी हो जाएगी, ठीक है। तो इसका आंसर है the old girls think that perhaps when she is old some young girls will look at her and imagine if the old lady resemble her when she was young, ठीक है, यानी शी वाज यंग। यानी इसमें क्या है, वो छोटी सी लड़की पूछती है कि अगर मैं अभी क्या हूँ, मैं छोटी हूँ, अगर मैं बड़ी हो जाती हूँ और बूढ़ी हो जाती हूँ तो मुझसे भी कोई छोटी सी बच्ची या छोटे छोटे बच्चे पूछेंगे कि आप किस तरह से हो गए हैं ऐसे, ठीक है, और वो इमेजिन करेंगे कि अगर इनके ज़माने में कैसे क्या होता था, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में पूछा जा रहा है कि have you ever thought about the fact that old people like your grandparents were little children once, क्या आपने कभी सोचा है ठीक है, जो old people like your grandparents were little children once, यानी क्या आपने कभी सोचा है जब आप ग्रैंड पेरेंट्स थे तो जब वो छोटे थे तो वो किस तरह की चीज़ें सोचते थे? तो इसका आंसर है my grandparents were born in 1950, every time I see them they tell me stories of their youth. ठीक है, या इसमें कह रहा है कि मेरे जो ग्रैंड पेरेंट्स पेरेंट्स है या जो दादा दादी हैं बेसिकली उनका जन्म जो है 1950 में हुआ है और मैं उनको हमेशा देखता रहता हूँ या मैं उनकी देखभाल करता रहता हूँ और वो हमें क्या करते हैं, अपने छोटे से एज के बारे में क्या करते हैं, वो कहानियाँ सुनाते हैं। ठीक है, इस तरह का आप लिख सकते हो इसमें। ठीक है, क्वेश्चन सिक्स है, read the poem again and write down two और three things that you know about the little girls. यानी पोएम को दो से तीन बार पढ़िए और उसके बारे में आपको क्या करना है, पढ़ के एक छोटी सी लड़की के बारे में पता लगाना है कि वो क्या क्या चीज़ें, ठीक है, things that you know about the girls, क्या क्या चीज़ें आप उस लड़की के बारे में जानते हो। तो इसका आंसर है the little girls like to skip, जो छोटी सी लड़की है उसको रस्सियाँ कूदना काफ़ी पसंद है। Wears her hair in curls, उसके जो बाल थे वो काफ़ी कर्ल घने थे, ठीक है। She also goes to the school at nine A M, और उसको स्कूल जाना भी काफ़ी पसंद था, वो नौ बजे स्कूल जाती थी, ठीक है। अब जो नेक्स्ट चैप्टर है उसका जो सोल्यूशन है हम लोग देखेंगे, उसका नाम है the story of Louise Braille, यानी एक लुइस ब्रेली के बारे में कहानी। तो इसका जो चैप्टर का जो सोल्यूशन है वो आपको यहाँ नीचे मिल जाएगा, मैं स्क्रॉल कर देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे है रीड एंड आंसर, तो मैं इस चैप्टर को देखता हूँ बेसिकली और आपको मैं सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराता हूँ। तो पहला जो आंसर्स है यानी क्वेश्चन से वो पूछा जा रहा है कि Louis Braille was born in eighteen nine और एटीन हंड्रेड नाइन और नाइनटीन हंड्रेड एट, यानी जो लुइस ब्रेली का जन्म 1809 में हुआ था या 1908 में हुआ था। तो इसका राइट आंसर है 1809 में हुआ था, ठीक है। जो लुइस ब्रेली है उनका जन्म जो है 1809 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर टू है, ठीक है, पूछा जा रहा है कि how old was Louis when he lost his eyesight, यानी लुइस कितने साल के थे जब उन्होंने अपने आँख को खो दिया। तो इसका आंसर है Louis was three years old when he lost his eyesight, यानी जो लुइस थे, ठीक है, वो तकरीबन तीन साल के थे जब उन्होंने अपने आँख को खो दिया था। थर्ड क्वेश्चन है वो है why did Louis want to join a school with special facilities, यानी जो लुइस हैं वो एक ऐसे स्कूल को क्यों ज्वाइन करना चाहते थे जहाँ पर ढेर सारे फैसिलिटीज़ हों। तो इसका आंसर है Louis wanted to join a school with a better facility because he wanted a good education that was specially for blind children. यानी वो एक अच्छे स्कूल को ज्वाइन इसलिए करना चाहते थे क्योंकि वो अच्छे से पढ़ना चाहते थे और वो ऐसा स्कूल हो जो स्पेशली ब्लाइंड यानी अंधों के लिए हो, ठीक है, इसलिए वो अच्छे फैसिलिटीज वाला स्कूल चाहते थे। फोर है, फोर का जो क्वेश्चन है वो है The very tool which had caused him to go blind could be used to make a raised dot alphabet that would enable him to read. What was the tool that caused him to go blind? यानी इसमें पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा टूल था जिससे लुइस अंधा हुए थे। तो इसका आंसर है the tool that caused him to go blind was one of his father's tools used to make leather coat. ठीक है, यानी कौन से टूल से उनके, उनको चोट लगी से और अंधा हो गए थे? वह बेसिकली उनके जो पिता थे लुइस के, वो क्या करते थे, जूते वगैरह सिलते थे या लेदर के सामान बनाते थे। तो उसी लेदर के सामान बनाने वाले एक टूल्स था जिससे वो खेल रहे थे लुइस, और वो क्या होता है, छूट कर हाथ में से उनसे, उनके, उनके आँख पर, लुइस के आँख पे लग जाती है और वो कुछ दिनों बाद अंधे हो जाते हैं, घाव बनने की वजह से वो अंधे हो जाते हैं। बी है, बी पूछ रहा है इसमें कि what led to the idea of creating a raised dot alphabet, यानी किस तरह का आइडिया है, क्या चीज़ें देखकर, ठीक है, उनके दिमाग में आया कि हम लोगों को रेज डॉट, अ, क्या करना चाहिए, अल्फ़ाबेट तैयार करना चाहिए। ठीक है, तो इसका आंसर है the alphabet code used by the French army earlier proved, uh, cumbersome, so it was left Louis to come up with a more efficient method. He realized that he could use the very tool that had left him blind to make raised dot alphabet. यानी जो लुइस ब्रेली थे बेसिकली वो क्या थे, वह फ्रेंच आर्मी के बारे में उन्होंने सुना था कि जो अंधे होते हैं बेसिकली उनको रेज डॉट, एक डॉट के मदद से उनको पढ़ाया लिखाया जाता है। तो ये जो आइडिया था उनके दिमाग में आता और उसके बाद जो वो सोचते हैं कि चलो क्यों ना मैं अपने फादर्स के टूल का यूज करके मैं इस तरह के डॉट को बनाता हूँ और अंधे लोग जो हैं उनको काफ़ी मदद होगा, वो स्पेशली इस डॉट की मदद से वो पढ़ सकेंगे। ठीक है, तब उनके दिमाग में आइडिया आता है चलो मैं डॉट अल्फ़ाबेट बनाता हूँ ताकि ढेर सारे अंधों के लिए भी वो हेल्पफुल हो सके। अब यहाँ पर सी जो है उसका पूछ रहा है कि explain how the alphabet works in your own word, यानी जो अल्फ़ाबेट डॉट है वो किस तरह से काम करता है वो अपने वर्ड में डिफाइन करिए। तो इसका आंसर है the alphabet is made up entirely of six raised dot. जो अल्फ़ाबेट है बेसिकली वह इंटायरली छह डॉट को या सिक्स डॉट को यूज करके बनाया जाता है। The positions of the different dots represent the different letters, यानी जो डिफरेंट डॉट्स होते हैं डिफरेंट लेटर्स को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं या शो करते हैं। ठीक है, a person can use his finger to trace this dots alphabet to read the sentences in Braille. यानी अगर एक कोई इंसान हो अपने उंगलियों की सहायता से उस डॉट पर क्या कर सकता है, अपने फिंगर को रख कर वो पढ़ सकता है कि एक्चुअली में वो कौन सा लेटर्स है। ठीक है, डी है, ठीक है, डी का मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ, सोल्यूशन तो आप देख सकते हैं।
यहाँ पे what is this alphabet called and why, यानी ये जो अल्फ़ाबेट है उसको क्या कहा जाता था और क्यों कहा जाता था? तो इसका आंसर है this alphabet system is known as Braille, ठीक है, यानी ये जो अल्फ़ाबेट सिस्टम है वो ब्रेली के नाम से जाना जाता है, named after its inventor Louis Braille. जो लुइस ब्रेली है वो उन्होंने अपने नाम पर इस डॉट का नाम रखा हुआ था, ठीक है। फिफ्थ, फिफ्थ का जो, अ, यहाँ पर मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, is the Braille system of reading use today, क्या जो ब्रेली सिस्टम है वो आज भी यूज किया जाता है इसको? तो इसका आंसर यस, हाँ, the Braille system is use to this today, यानी आज भी ये ब्रेली सिस्टम को यूज किया जाता है अंधों के लिए पढ़ने के लिए, ठीक है। बी ए थिंक एंड आंसर सिक्स है। सिक्स, सिक्स का मैं क्या करता हूँ, क्वेश्चन पढ़ता हूँ, पूछ रहा है कि do you think Louis interest in reading help him become an inventor, क्या आपके हिसाब से जो लुइस है वो इंटरेस्टेड था, ठीक है, in reading help him become an inventor, ये जो रीडिंग था यानी जो पढ़ते पढ़ते क्या हो गया एक तरह के इन्वेंटर हो गए थे, क्या वो इंटरेस्टेड थे लुइस? तो यहाँ पर आंसर है Louis interest in reading definitely help push him towards becoming an inventor, यानी जो लुइस क्या था वो पढ़ने के प्रति काफ़ी जागरूक थे, इसीलिए वो पढ़ते पढ़ते उनके दिमाग में आइडिया है चलो मैं डॉट्स के अल्फ़ाबेट बनाता हूँ, और इस तरह से वो एक आविष्कारक बन गए। His love for reading was so strong and because there was no proper facilities at the time for blind people, he had to pave his own way and come up with his own method, ठीक है, यानी उस समय क्या होता था कि ज़्यादा फैसिलिटी नहीं होती थी, तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना हम एक ऐसा रेस्ट डॉट बनाएँ कि जो कि जितने भी अंधे लोग हैं उनको पढ़ने में काफ़ी सहायता मिले। तो उन्होंने अपने इस तरीके से, ठीक है, यानी अपने तरीके से इस तरह के डॉट्स को बनाया और ढेर सारे अभी भी हेल्प करता है लोगों के लाइफ में, ठीक है। सेवन, क्वेश्चन सेवन है, पूछ रहा है कि अकॉर्डिंग टू यू, यानी आपके हिसाब से which character traits exhibits by Louis Braille are important to overcome hardships, ठीक है, यानी आपके हिसाब से, यानी आप मतलब कौन सा कैरेक्टर है जो निकल के आता है, ठीक है, Louis Braille are important to overcome hardship, जो लुइस ब्रेली है, ठीक है, वो उन्होंने अपने हार्डशिप को यानी ढेर सारे हार्डशिप करते हुए या परिश्रम करते हुए इस इन्वेंट अपना इन्वेंटर बना, ठीक है, यानी अपना एक स्टाइल बनाया लोगों को पढ़ने के लिए। तो इसका आंसर है Louis Braille manage to overcome his hardship by being determined and alpha adaptable, यानी जो लुइस ब्रेली है बेसिकली वो अपने हार्डशिप जो कठिन परिश्रम होती है वो क्यों मतलब क्या किए, वो अपने डिटरमाइन कर लिए था अपने दिमाग में, हाँ मुझे कुछ करना है, ठीक है, और वो अडाप्टेबल हो गया। अडाप्टेबल का मतलब होता है किसी भी इन्वायरमेंट में ढल जाना, ठीक है, तो वो अपने आप को अडाप्टेबल भी कर लिए और डिटरमाइन भी कर लिया था दिमाग में मुझे महान बनना या मुझे कुछ करना है उन अंधों के लिए जो पढ़ लिख नहीं पाते हैं। He worked hard, उन्होंने काफ़ी हार्ड वर्क की, ठीक है, at his study and was intent on getting a good education, और वो एक अच्छे मतलब एजुकेशन पाने के इरादा से, ठीक है, वो चाहते थे कि वो इजीली पढ़ सके, ठीक है। Who could see and always though about way in which, uh, in which this could be done, यानी वो चाहते थे कि हम मैं ऐसा सिस्टम तैयार करूं जिससे कि ढेर सारे लोग आराम से पढ़ सकें, ठीक है। तो यहाँ पे जो, अ, क्वेश्चन आंसर है वो समाप्त होती है। अब यहाँ पे है वोकैबुलरी, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो, अ, ग्रामर सेक्शन है, आपको क्या करना है, सी you cooking, आपको स्क्रीनशॉट लेना है और इसके अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करना है, ठीक है। यहाँ पर भी आप बी का जो है उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और यहाँ पर भी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा सॉल्यूशंस का। नीचे चलता हूँ बी का, सी का, ठीक है, यहाँ तक, और ये जो चैप-, चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगी आपकी, ठीक है। अब नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। तो जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है, ठीक है, The Shadow. जो नेक्स्ट चैप्टर है उसका नाम है The Shadow, ठीक है। अब The Shadow जो है वो बेसिकली हम लोग इस चैप्टर का सॉल्यूशंस को देखेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर का जो सॉल्यूशन है वो यहाँ पर नीचे दिया गया है, ठीक है, यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली दिया गया है, पहला है, ठीक है, पहला मैं, मैं पढ़ता हूँ, ये कह रहा है कि choose the correct answers, correct answers को चूज करना, जैसे कि Peter rushed into the room because, जो पीटर है वो दौड़ते हुए रूम में जाता है क्योंकि, इसका आंसर है he had lost his shadow, क्योंकि उन्होंने अपने परछाई को खो दिया था, ठीक है। बी देखते हैं, बी बेसिकली बी है Peter sat on the floor and cried because, जो पीटर है वो फ्लोर पे बैठ जाता है, फर्श पे बैठ जाता है और रोना स्टार्ट करता है क्योंकि he could not stick on his shadow with soap, वो सॉप के थ्रू अपने जो परछाई है उससे नहीं चिपक पा रहा था, ठीक है। सी है, सी देख सकते हैं आप यहाँ पे है, सी कह रहा है कि Peter learn the grand manner of being polite at, ठीक है, जो पीटर था वो ग्रैंड मैनर सीखा हुआ था कि हमें हमेशा विनम्र रहना चाहिए दूसरों के साथ। कहाँ पे सीखा हुआ था? फेरी सेरेमोनीज में सीखा हुआ था, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 2 है, तो मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ 2 को। What was Peter looking for, जो पीटर है वो क्या ढूंढ रहा था? इसका आंसर है Peter was looking for his shadow, जो पीटर है वो अपने परछाई को ढूंढ रहा था, ठीक है।
क्वेश्चन थ्री है, क्वेश्चन थ्री में पढ़ता हूँ कि why did Wendy say is that all when Peter told her her his name, ठीक है, यानी जब, जब वेंडी ने पूछा कि इज दैट ऑल, क्या ये तुम्हारा पूरा नाम है, जब Peter told her his name, ऐसा क्यों वेंडी ने पूछा पीटर से कि क्या तुम्हारा ये पूरा नाम है, तो इसका आंसर है she wanted to know whether he had a surname, यानी वो जो वेंडी है वो जानना चाहती थी कि पीटर के पास उसका सरनेम है या नहीं है, ठीक है। ठीक है, फोर्थ, फोर्थ का जो क्वेश्चन है वो पढ़ता हूँ, व्हाट इज पीटर्स एड्रेस, ठीक है, why does Wendy call it's funny, यानी जो पीटर है उसका क्या एड्रेस था और वेंडी, वेंडी जो थी उसको एक फनी एड्रेस क्यों बताती है, तो इसका आंसर है Peter's address is second to the right and straight on till morning. Wendy calls Peter address funny because it's not like any other address and it's unique. यानी जो वेंडी है उसके जो पीटर के जो एड्रेस होता है वो मजाक इसलिए उड़ाती है या फनी इसलिए कहती है क्योंकि उसका जो एड्रेस का जो नाम था बेसिकली वो काफ़ी यूनिक था, ठीक है, इसलिए। फिफ्थ, फिफ्थ का जो क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ वो है why did Wendy feel sorry for Peter, यानी जो वेंडी है वो पीटर के लिए दुख क्यों व्यक्त कर रही थी या दुख क्यों फील कर रही थी, इसका आंसर है Wendy feel sorry for Peter because he did not have a mother, ठीक है, यानी वेंडी काफ़ी दुख इसलिए पीटर के लिए महसूस कर रहे थे क्योंकि जो पीटर की मम्मी नहीं थी, ठीक है। सिक्स, सिक्स का जो क्वेश्चन है वो है how did Wendy put Peter and his shadow together, जो वेंडी होती है वो पीटर को और उसके परछाई को किस तरह से आपस में मिलाती है, तो इसका आंसर है Wendy sewed the shadow onto Peter's foot, ठीक है, यानी जो वेंडी होती है वो क्या करती है उस पीटर को और उसके शैडो को सिल देती है आपस में, ठीक है। थिंक एंड आंसर। सेवन है Peter took the credit for Wendy's cleverness for sewing on his shadow, what does that tell you about him. जो पीटर होता है, ठीक है, took the credit for Wendy's cleverness, यानी जो वेंडी ने क्या किया था बेसिकली काफ़ी चतुरता दिखाई थी कि वो किस तरह से मतलब चतुरता दिखा रही थी, और जो पीटर होता है वो सारा क्रेडिट क्या करता है वेंडी का वो अपने ऊपर ले लेता है, वो सोचता है कि मैंने काफ़ी अच्छा होशियारी किया, ठीक है। तो इसका आंसर है Peter is boastful and careless, ठीक है, यानी जो पीटर है वो काफ़ी बदमाश लड़का था, वो केयरलेस था। Even though it was a Wendy who sewed his shadow to his shoes, he immediately forget his own her his gratitude and praised himself for being a very clever, ठीक है, जैसे ही जो वेंडी होती है उसकी जो परछाई होती है पीटर की वो आपस में दोनों से मिला देती है, तो जो पीटर होता है वो सोचता है, यानी वो भूल जाता है कि ये जो सारा चीज़ें हैं वो वेंडी के थ्रू किया गया है, वो अपने ऊपर सारा क्रेडिट ले लेता है जो पीटर रहता है।
एट, एट पूछ रहे हैं what kind of person do you think Wendy was, यानी जो वेंडी है वो किस तरह की पर्सन थी। How was she different from Peter, वो जो पीटर से क्यों डिफरेंट थी, किस तरह डिफरेंट थी। तो इसका आंसर है वेंडी is kind, Wendy जो थी काफ़ी दयालु थी, केयरिंग थी and always ready to help other, और वो हमेशा तैयार रहती थी दूसरों की सहायता करने के लिए। Unlike Peter who was self centred, और जो पीटर था बेसिकली क्या था, वो अपने ही बारे में सिर्फ सोचता था, वो दूसरों के बारे में नहीं सोचता था। और यहाँ पर वोकैबुलरी जो है आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसको फिल करने के लिए। सो सोल्यूशन है, ठीक है, बी है तो यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, और यहाँ पर देख सकते हैं आप, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन है तो आप यहाँ से यहाँ तक कर सकते हैं, ठीक है। ऊपर करता हूँ ग्रामर सेक्शन है, ग्रामर सेक्शन से यहाँ से यहाँ नीचे तक है और यहाँ नीचे तक है बी का, ठीक है, वन टू एट तक है, ठीक है, यहाँ तक था सोल्यूशन। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हेडिंग की तरफ। जो नेक्स्ट चैप्टर है उसका नाम है डाउन द रैबिट होल, ठीक है, आप देख सकते हो। तो down the rabbit hole basically हम लोग क्या करेंगे, इस चैप्टर का सोल्यूशन देखेंगे। अब इससे पहले एक, अ, पोएम है, ठीक है, जिसका नाम है फेरिज, ठीक है, फेरिज एक पोएम है, इसको कंप्लीट करेंगे। इसके बाद से डाउन द रैबिट मतलब चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। पहले इसको करते हैं फेरिज को। सो फेरिज के जो आप जो चैप्टर है इसका जो सोल्यूशन है वो यहाँ पर है, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर पहला है, पहला जो आंसर क्वेश्चन है वो पूछ रहा है कि are the fairies very far away, क्या तो परियाँ होती हैं वो काफ़ी दूर होती हैं या क्या काफ़ी दूर हैं। तो इसका आंसर है the fairies are the bottom of the poet's garden. जो परियाँ हैं वो कहाँ पर हैं, अम, कहाँ पर है, किसी गार्डन में है, कवि के गार्डन में है, ठीक है। अब क्वेश्चन, अ, टू की बात करते हैं। क्वेश्चन टू में पूछ रहा कि did you know that they could sit upon the moonbeams, what do you think is being referred to as they in this line. क्या वे सब एक मून बीम्स पर बैठ सकते हैं, यानी दे का मतलब क्या है। तो इसका आंसर है they in this line refer to the fairies, यानी जो दे है किसको कहा जा रहा है, फेरीज यानी परियों को कहा जा रहा है, ठीक है। अब थर्ड है, ठीक है, थर्ड क्वेश्चन है वो पूछ रहा है कि what do the fairies do when the fairy queen and king arrive, यानी जो, जो, अम, रानी थे और राजा थे, ठीक है, जो परी राजा था और परी रानी थे, ठीक है, जब वो आते हैं तो बेसिकली वो, अम, जो फेरीज होती हैं वो क्या करती हैं बेसिकली, ठीक है। तो इसका आंसर है the fairies king is very proud and very handsome. जो फेरीज किंग होती हैं काफ़ी प्राउड होते हैं और हैंडसम होते हैं, ठीक है। फिफ्थ, फिफ्थ का जो ए है आपको, जो फिफ्थ में क्या पूछ रहा है, there are fairies at the bottom of our garden and they often have a dance on a summer nights, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या है, आप इसका सॉल्यूशंस यहाँ पे लिख सकते हैं। पहला ए बी सी, यहाँ पे ए है, बी है, सी है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बी थिंक एंड आंसर, यहाँ पर poet is a very imaginative person because he she have imagined. यहाँ पे भी देख सकते हैं आप सेवन्थ एट्थ, मैं जूम कर देता हूँ इसको, ठीक है। जो सेवन्थ है और एट्थ है वो यहाँ से आप ले सकते हो। अब आते हैं डाउन द रैबिट होल, ठीक है, इस चैप्टर का। तो पांचवा जो चैप्टर है उसका जो सोल्यूशन है इसमें वो यहाँ पर है, ठीक है। पांचवे का सोल्यूशन आपको यहाँ नीचे मिलेगा, ठीक है। काफ़ी बड़ा चैप्टर है और ठीक है। अब यहाँ पर बड़ा चैप्टर है ये। पहला है Alice was getting bored sitting with her sister because he had nothing to do. यानी जो एलिस थी वो काफ़ी बोर महसूस कर रही थी क्योंकि वो बैठी हुई थी। तो पहला जो क्वेश्चन का जो आंसर है वो ये है, ठीक है, आप यहाँ पे लिख सकते हो। अब दूसरा इस चैप्टर का जो दूसरा जो क्वेश्चन का जो आंसर है वो यहाँ पर है, ठीक है, वो है there were many unusual things about the rabbit spoke, it's was wearing a waistcoat and it had a watch, ठीक है। यानी इसमें बताया जा रहा है जो रैबिट होता है वो काफ़ी यूनिक होता है क्योंकि वो बोल सकता था, वो वेस्ट कोट पहना हुआ था, ठीक है, और घड़ियाँ भी पहनी हुई थी। थर्ड है यहाँ पर when Alice reached the bottom of the hole she fell on a head of stick and dry leaves. Uh, she saw a long uh, low hall which it was lit up by a row of the lamp hanging from the roof. जब वो एलिस जो होती है वो पहुंचती है, ठीक है, वो काफ़ी यूनिक जगह होता है और वहाँ पर ढेर सारी चीज़ें देखने को उसको मिलता है, ठीक है। क्वेश्चन फोर है यहाँ पर, when the Alice drunk from the rabbit uh, from the bottle label drink me she shrunk in size ten inches tall. जो क्वेश्चन फोर का वो आंसर है वो यहाँ पर है। क्वेश्चन फिफ्थ का जो आंसर है वो यहाँ पर है। क्वेश्चन सिक्स का जो आंसर है वो फॉल्स है, ठीक है, यहाँ पर। अब यहाँ पर कुछ आंसर है आप यहाँ देख सकते हो ऊपर, ठीक है, false false false, four continuously false है, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं सेवन्थ का जो आंसर है वो पहला होगा सही, और यहाँ पर अब यहाँ पर अगर हम बात करें आठवां बढ़े तो थिंक एंड आंसर में तो वो ये क्या यहाँ पर बी का यहाँ पर है, ठीक है, और नाइन यहाँ पर, टेन का यहाँ पर है, अलेवन का यहाँ पर है, ठीक है। अगर हम ग्रामर पोर्शन की बात करें तो यहाँ पर आप इसको क्या कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अपने बुक में इसको फिलअप कर सकते हो, ठीक है। ये जो सोल्यूशन है। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे।
जो आगे अगर हम बढ़ते हैं तो इसका जो आंसर है, ठीक है। अब यहाँ पे एक पोएम है मिस्टर नोबडी, ठीक है। मिस्टर नोबडी का जो सोल्यूशन है वो यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। यहाँ पहला है माउस, ठीक है। बी है no one wound up to breaking the plates, the hangs need oiling, ठीक है। आप यहाँ से यहाँ तक स्क्रीन शॉट ले लीजिए, जो दो क्वेश्चन आपके यहाँ से हो जाएंगे और बाकी जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर है थ्री एंड फोर, ठीक है। थ्री एंड फोर का यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए सॉल्यूशंस का। और फिफ्थ सिक्स सेवन, ठीक है, फिफ्थ सिक्स सेवन यहाँ पर है, आप इसका ले लीजिएगा। अब इसके बाद से हम आ जाएंगे my early home, ठीक है, my early home पे आ जाएंगे। तो my early home का जो चैप्टर का जो सोल्यूशन है वो नीचे है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। My early home का जो सोल्यूशन है वो यहाँ पर है, तो आपका ये फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ठीक है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड का जो आंसर है वो यहाँ से आप कवर कर सकते हैं, सोल्यूशन है। और इसके बाद इसके नीचे जो फोर्थ का है, ठीक है, यहाँ पर फोर्थ का है, और बाकी जो यहाँ पर फिफ्थ का ए का यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक लेके, और सेकेंड का यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ से यहाँ लेके हो गया। अब यहाँ पे यहाँ से लेके, ठीक है। अब सिक्स की बात करें तो यहाँ पर सिक्स, सिक्स का यहाँ पे यहाँ पे है, हो जाएगा, ठीक है, अब ले सकते हो सोल्यूशन। और अब बात करते हैं सेवन्थ एट्थ और नाइन्थ की, तो यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा सेवन्थ एट्थ, इसके सो ले लीजिएगा नाइन, ठीक है, सेवन एट नाइन। और बात करते हैं अगर आपको लिखना है यहाँ पे, और यहाँ पर हो जाएगा ग्रामर पोर्शन यहाँ से स्टार्ट होता है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका ग्रामर पोर्शन का, मैं स्क्रॉल कर देता हूँ धीरे धीरे, ठीक है। अब आते हैं सेवन, चैप्टर सेवन पे, and it's suddenly summer. Chapter seven का जो क्वेश्चन आंसर है, सोल्यूशन है, वो बेसिकली आपको मिल जाएगा यहाँ से। ट्रू एंड फॉल्स है पहला, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, ठीक है, फोर है इसमें, तो यहाँ पर आपको हो जाएगा पहला का सोल्यूशन। अब दूसरा का जो सोल्यूशन है वो यहाँ पे है थ्री फोर टू थ्री फोर, ठीक है, टू थ्री फोर यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा। अब फिफ्थ का ए बी सी, फिफ्थ का ए बी सी, ठीक है, यहाँ तक हो जाएगा, और डी हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक।
अब इसके बाद से अगर हम स्क्रॉल करें तो यहाँ तक आ गया और ई का यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। जूम कर देता हूँ ताकि आपको स्क्रीनशॉट लेने में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। यहाँ पर अगर इसकी बात करें बी थिंक एंड आंसर्स की, तो फिफ्थ है Alexander was stranded in the Sindh desert. Fifth का को आंसर है वो सिक्स का आंसर है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। एंड सेवन्थ की आंसर है वो यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, देख सकते हैं। वोकैबुलरी यहाँ से यहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा। अब बुक में फिलअप कर सकते हैं। ग्रामर सेक्शन है जितने भी हैं, in at on it at in in behind, ठीक है, यहाँ तक है पूरा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं चैप्टर की तरफ। जो नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर है उसका नाम है ट्रीज, जो पोयम है बेसिकली, ठीक है। और जो पहला इस चैप्टर का जो आंसर है वो ये है, ठीक है। The poet calls tree the kindest things he know because they do no harm to anyone and provide us with the innumerable benefits. अब दूसरा जो इसका क्वेश्चन का जो आंसर है वो ये है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। थर्ड का जो आंसर है वो the drowsy lullaby in poem refer to the rustling of leaves. Fourth का जो आंसर है वो यहाँ पर है, बीम्स मॉर्निंग सन, ठीक है। बी थिंक एंड आंसर जो पांचवा का जो आंसर है वो यहाँ पर है और इस पेज पर होगा, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक इस तरह से आपका हो सकता है, ठीक है। अगर हम नेक्स्ट बढ़ते हैं तो इसका जो चैप्टर है उसका नाम है द एम्परर न्यू क्लॉथेस, ठीक है। यहाँ पर जो emperor the emperor new clothes जो है वो इसका जो आंसर है वो यहाँ से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। पहला जो पहला का जो आंसर है वो है the emperor was very fond of beautiful clothes, जो राजा था वो काफ़ी शौकीन था नए नए कपड़ों की, ठीक है। दूसरा जो आंसर है वो ये है यहाँ तक। तीसरा का बी का जो आंसर है वो यहाँ से यहाँ तक है, यहाँ तक है, ठीक है। फोर्थ का जो आंसर है वो बी है, दे वांटेड मनी। और फिफ्थ का जो आंसर है वो यहाँ पर है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। सिक्स का जो आंसर है वो यहाँ से यहाँ तक इस चैप्टर का द एम्परर न्यू क्लॉथेस का।
B think and answer. Seventh A का आंसर जो है वो है the speaker is talking about the imaginary cloth that was being, ठीक है। और जो नेक्स्ट पार्ट है वो यहाँ पर नेक्स्ट पैराग्राफ में आपको मिल जाएगा, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका। आठवां का जो आंसर है वो यहाँ से यहाँ तक स्टूपिड तक है, ठीक है। और नौवां का जो आंसर है वो है फ्रॉम से लेके अप तक। और इसकी जो ग्रामर सेक्शन है वो यहाँ से यहाँ तक ए स्टार्ट है, B except then lent late past hopping. Pronunciations में आ जाएंगे बी में announce, ambulance, bounce, absence, sentence, ठीक है। ग्रामर में ग्रामर पहचाना है, सिंपल पास्ट है क्या है, past continuous, simple past, past continuous, simple का, ठीक है। तो इस तरह से हो जाएगा आपका, यहाँ तक हो जाएगा, ठीक है। और ये वाला द किंग ऑफ बॉम्बार्डिया, ये जो पोएम है बेसिकली इसका जो आंसर है वो पहला यहाँ पर है, ठीक है। Bombardier, peculiar advocate, chocolate bed head specialise. और दूसरा का जो आंसर है वो यहाँ पर है, द किंग आंट। थर्ड का जो आंसर है वो यहाँ से यहाँ तक हेड तक है। फोर्थ का जो आंसर है वो यहाँ तक है, पोएम तक। सिक्स का, फिफ्थ का जो आंसर है वेरी स्ट्रेंज ये है। सिक्स का जो आंसर है वो यहाँ से यहाँ तक है, माइंड तक है, ठीक है। एक्टिविटी की बात करें तो यहाँ से आप फिलअप कर सकते हैं स्क्रीनशॉट लेके इसका। सो आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि इस, अ, जो स्टारबर्स्ट, अ, क्लास फोर्थ की जो बुक है, ठीक है, इंग्लिश की, उसकी जो सारे जो चैप्टर्स के सोल्यूशन से आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। सो मैं आशा करता हूँ कि आप इस वीडियो की मदद से आप अपने अच्छे से नोटबुक बना सकते हैं और अच्छे से एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर भी हो सकते हैं। सो, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हम लोग इस तरह से और वीडियो ला सकें आप लोगों के लिए। सो, यहाँ पर हर एक चैप्टर्स हैं जो आपको आसानी से मिल जाएंगे। सो, मैं एक बार और स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, जहाँ पर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिए है तो आप उस चैप्टर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने अच्छे से नोटबुक बना लीजिए, ठीक है। अगर आपके पास बुक्स हैं तो और अच्छे हैं, वहाँ से आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे और ये जो सोल्यूशंस है वो यहाँ से आपको मिल जाएंगे। दोनों को मिक्स करके आप अच्छे से नोटबुक बना लीजिएगा और आपको अच्छे से काम देते रहेंगे, ठीक है। सो आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो please like and subscribe my channel.